बिग बॉस के घर से हुआ अब तक का सबसे बड़ा Elimination. जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि Elimination से जुड़ी अब तक की सबसे बड़ी और लेटेस्ट अपडेट लेकर हम आपके सामने आ गए हैं। सेट से खबर आ चुकी है कि मेकर्स ने किसको बिग बॉस के घर से बाहर कर दिया है। जी हां, जैसा कि आप सब जानते ही हैं, सात कंटेस्टेंट जो हैं वो घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हुए थे और उनमें से ही कोई एक कंटेस्टेंट घर से बेघर होना था। कौन सा है वो नाम? क्या कहीं आपका फेवरेट कंटेस्टेंट बिग बॉस के घर से बाहर तो नहीं हो गया है? चलिए आपको बताते हैं, लेकिन चैनल पर पहली बार आए हो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबा दें, वीडियो को लाइक जरूर कर दें। सात कंटेस्टेंट जो घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट थे उनमें Arfeen Khan का नाम था, Shehzada Dhami भी नॉमिनेट थे, Shilpa Shirodkar का नाम नॉमिनेशन में था, Alice Kaushik, श्रुतिका भी नॉमिनेट थी, Esha Singh और Avinash Mishra. ये सात कंटेस्टेंट घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेट हुए थे। ऐसे में बात करते हैं कि इनमें से सबसे कम वोट किसे मिले हैं जो कि आज बिग बॉस के घर से बाहर होने वाला है, क्योंकि वोटिंग के आधार पर ही Salman Khan आज एक कंटेस्टेंट को सीधा-सीधा बाहर करने वाले हैं। सबसे ज्यादा वोट Avinash Mishra को मिले हैं, वो नंबर वन पर हैं तो वो बाहर नहीं होने वाले हैं। उससे कम वोट मिले हैं Esha Singh को। अविनाश की ही दोस्त Esha Singh को भी जबरदस्त लोग पसंद करते हैं और जबरदस्त लोगों ने भर भर के वोट भी किए हैं। तीसरे नंबर पर श्रुतिका रही हैं, जिनके ऊपर भी कोई भी खतरा नहीं बना है, तो श्रुतिका को भी अच्छे खासे वोट मिले हैं। चौथे नंबर पर Alice Kaushik रही हैं, एलिस को भी लोग काफ़ी पसंद कर रहे हैं, कहीं ना कहीं इनके ग्रुप को ही जनता पसंद कर रही है, इसीलिए यहाँ पर इन तीनों को टॉप फोर में जनता ने रखा है। पांचवें नंबर पर Shilpa Shirodkar रही है, वो भी घर जाने से बिल्कुल बच चुकी हैं, उनका भी Elimination नहीं होने वाला है क्योंकि Shilpa Shirodkar को भी कुछ लोगों ने वोट किए हैं। यहाँ पर छठे नंबर पर Shehzada Dhami रहे हैं, वो भी पूरी तरह से बच चुके हैं। खबरों की माने तो Shehzada Dhami बिग बॉस के घर से बाहर भी हो जाते, लेकिन एंड टाइम पर आखिरी वक्त में कुछ वोट शहजादा को मिले हैं। और आखिरी नाम यहाँ पर जिसका बिग बॉस के घर से होने वाला है Elimination, वो हैं Arfeen Khan. जी हाँ, सबसे कम वोट मिले हैं Arfeen Khan को। कोई भी फैन बेस नहीं है, कोई भी फैंडम नहीं है, बिग बॉस के घर के बाहर भी ऐसा कुछ करके नहीं आए हैं जिसकी वजह से जनता उन्हें वोट करे। घर के अंदर भी कुछ खास वो नहीं करते नजर आ रहे हैं जिसकी वजह से जनता उन्हें वोट करें। तो Arfeen Khan को सबसे कम वोट देखने को मिले हैं। और अगर आज बिग बॉस जो है Salman Khan मेकर्स के साथ मिलकर एक कंटेस्टेंट को वोटिंग के आधार पर एलिमिनेट करते हैं तो वो सीधा-सीधा कोई और नहीं बल्कि Arfeen Khan ही होने वाले हैं। ऐसे में आपका क्या कहना है, किसका Elimination होना चाहिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और बिग बॉस से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।